दोस्तों नमस्कार, यह है margdarshanforcivilservices, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का महत्वपूर्ण टापिक मार्गेंथाऊ का यथार्थवादी सिद्धांत। इसमें हम देखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में यथार्थवादी धारणा क्या है और मार्गेंथाऊ द्वारा प्रतिपादित यथार्थवाद के छह प्रमुख सिद्धांत कौन-कौन से हैं। इसके अलावा हम देखेंगे मार्गेंथाऊ के यथार्थवादी सिद्धांत के आलोचना के प्रमुख बिंदु कौन-कौन से हैं तथा अंत में निष्कर्ष और मूल्यांकन। दोस्तों आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का यथार्थवादी सिद्धांत आदर्शवाद का विरोधी है और यह राजनीति में शक्ति को प्रमुख अवधारणा या शक्ति को प्रमुख तत्व मानता है। यथार्थवाद के अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को शक्ति के लिए संघर्ष मानता है तथा यह भी कि प्रत्येक राष्ट्र अपने राष्ट्रीय हितों की प्राप्ति के लिए शक्ति का प्रयोग करता है। तो आइए शुरू करते हैं मार्गेंथाऊ का यथार्थवादी सिद्धांत। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राजनीतिक यथार्थवाद के प्रमुख समर्थक हैंस जे मार्गेंथाऊ रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के एक यथार्थवादी प्रतिमान का निर्माण करने का श्रेय उन्हीं को प्राप्त है। यह प्रतिमान अथवा सिद्धांत राष्ट्रों के मध्य शक्ति के लिए संघर्ष के सभी पहलुओं का वर्णन करता है। 18वीं तथा 19वीं शताब्दी में लोग राजनीतिक यथार्थवाद या पॉलिटिकल रियलिज्म से परिचित तो थे, परंतु अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में व्यवस्थित और विस्तृत सिद्धांत के रूप में इसकी उत्पत्ति तथा लोकप्रियता 1945 ईस्वी के बाद उस समय हुई और जब मार्गेंथाऊ ने अपनी पुस्तक politics among Nations में राजनीतिक यथार्थवाद के प्रमुख सिद्धांतों का संबद्धीकरण किया। तो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में यथार्थवादी प्रतिमान के निर्माण का श्रेय मार्गेंथाऊ को प्राप्त है और इन्होंने अपनी पुस्तक politics among Nations में सबसे पहले राजनीतिक यथार्थवाद के सिद्धांत का निर्माण किया। इसलिए अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में यथार्थवाद को एक निश्चित तथा व्यवस्थित सिद्धांत के रूप में प्रतिष्ठित करने का श्रेय हैंस जे मार्गेंथाऊ को प्राप्त है। मार्गेंथाऊ राजनीति के बारे में व्याख्या करते हुए कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति अन्य सभी राजनीतियों की तरह शक्ति के लिए संघर्ष है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अंतिम उद्देश्य चाहे कुछ भी हो, इसका तात्कालिक उद्देश्य शक्ति प्राप्त करना होता है और प्रत्येक राष्ट्र अपने राष्ट्रीय हितों को शक्ति के द्वारा प्राप्त करने का प्रयत्न करता है। यानी कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति सभी राजनीतियों की तरह शक्ति के लिए संघर्ष है और मार्गेंथाऊ इस इसलिए भी यथार्थवादी विचारक कहे जाते हैं क्योंकि उन्होंने व्यवहारिक अध्ययन को अपने व्यवहारिक अध्ययन को अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के क्षेत्र में लागू किया और यथार्थवाद को एक सिद्धांत के रूप में प्रतिष्ठित किया।
दोस्तों, मार्गेंथाऊ के राजनीतिक यथार्थवाद के छह सिद्धांत हैं। मार्गेंथाऊ ने यथार्थवाद के छह सिद्धांतों का वर्णन किया है, जिसको मिलाकर संपूर्ण रूप से यथार्थवाद अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का एक पूर्ण सिद्धांत बनता है। मार्गेंथाऊ के राजनीतिक यथार्थवाद के छह सिद्धांतों के बारे में हम जान लेते हैं कौन-कौन से हैं। पहला सिद्धांत है कि राजनीति पे प्रभाव डालने वाले सभी नियमों की जड़ मानव स्वभाव या मानव प्रकृति में होती है। दूसरा है राष्ट्रीय हितों को शक्ति के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। तीसरा है कि राष्ट्रीय हित परिवर्तनशील होते हैं और उनका कोई निश्चित अर्थ नहीं होता है। चौथा सिद्धांत है विवेक राजनीति का उच्चतम मूल्य है या राजनीति का निर्धारक तत्व विवेक है। पांचवा है कि जो राष्ट्र के नैतिक नियम होते हैं वो सार्वभौमिक नैतिक नियमों से अलग होते हैं। और छठा जो सिद्धांत है यथार्थवाद का वो ये है राजनीतिक क्षेत्र की स्वायत्तता, यानी कि राजनीतिक क्षेत्र भी अन्य क्षेत्रों की तरह स्वायत्त और स्वतंत्र होता है। तो आइए अब एक एक पॉइंट के बारे में, एक एक सिद्धांत के बारे में हम विस्तार से पढ़ते हैं। जैसे पहला सिद्धांत जो हमने देखा वो ये है कि राजनीति उन वस्तुनिष्ठ नियमों द्वारा संचालित होती है जिनकी जड़ें मानव स्वभाव में निहित हैं। तो राजनीति सामान्य समाज की तरह राजनीति भी उन यथार्थवादी अथवा वस्तुपरक नियमों से संचालित होती है जो मानव प्रकृति में निहित होते हैं। मार्गेंथाऊ का कहना है कि मनुष्य जिन नियमों के तहत क्रियाकलाप करता है वे सार्वभौम हैं और राजनीति के वास्तविक स्वरूप को समझने के लिए इन वस्तुनिष्ठ नियमों का ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है और तभी अनुभव और तथ्यों के आधार पर एक तर्कसंगत राजनीतिक सिद्धांत की रचना की जा सकती है। यानी कि मार्गेंथाऊ का स्पष्ट विचार है कि राजनीति उन वस्तुनिष्ठ नियमों द्वारा संचालित होती है जिसकी जड़ें मानव स्वभाव में हैं और राजनीति के वास्तविक स्वरूप को समझने के लिए इन वस्तुनिष्ठ नियमों का ज्ञान होना चाहिए और तभी जाकर एक तर्कसंगत और जो तर्कसंगत राजनीतिक सिद्धांत की रचना की जा सकती है। मार्गेंथाऊ के यथार्थवाद का दूसरा सिद्धांत है राष्ट्रीय हितों को शक्ति के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। राष्ट्रीय हित जो होते हैं, नेशनल इंटरेस्ट, उन्हें शक्ति के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। यह सिद्धांत मार्गेंथाऊ के यथार्थवादी सिद्धांत का केंद्र बिंदु है। ये जो मार्गेंथाऊ का दूसरा सिद्धांत है वो यथार्थवादी सिद्धांत का केंद्र बिंदु है, जिसमें वो कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति शक्ति के रूप में परिभाषित हित हैं। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को मार्गेंथाऊ शक्ति के रूप में परिभाषित हित की संज्ञा देते हैं। मार्गेंथाऊ का मानना है कि शक्ति के रूप में परिभाषित हित वह प्रमुख मार्गदर्शक है जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के क्षेत्र में यथार्थवाद का पथ प्रदर्शन करता है। यानी कि शक्ति के रूप में जो परिभाषित हित होता है वो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के क्षेत्र में यथार्थवाद का प्रमुख पथ प्रदर्शक है। इसके अलावा मार्गेंथाऊ यह भी कहते हैं कि जो राष्ट्रीय हित होता है वो हमेशा राष्ट्रीय शक्ति के द्वारा सुरक्षित किया जाता है। और दूसरी बात ये कि विदेश नीतियों के निर्धारण में सदैव राष्ट्रीय शक्ति को राजनीति का केंद्रीय तत्व माना जाता है और इसी आधार पे जो नीति निर्माता होते हैं या राजनीतिज्ञ होते हैं वो विदेश नीति और राष्ट्र की नीतियों का निर्माण करते हैं। अब आइए देख लेते हैं मार्गेंथाऊ के राजनीतिक यथार्थवाद का जो तीसरा सिद्धांत है वो क्या है। तीसरा सिद्धांत है राष्ट्रीय हित सदैव परिवर्तनीय होते हैं, यानी कि राष्ट्रीय हित का कोई निश्चित पैटर्न या पैमाना नहीं होता है। किसी भी राष्ट्र की नीतियां जो होती हैं और कार्य सदैव राष्ट्रीय हितों के द्वारा संचालित होते हैं। यह सिद्धांत राष्ट्रीय हित का कोई निश्चित अर्थ मानकर नहीं चलता है, यानी कि जो राजनीतिक यथार्थवाद या मार्गेंथाऊ का यथार्थवादी सिद्धांत है वो राष्ट्रीय हितों का कोई निश्चित अर्थ नहीं मानकर चलता है और ये मानता है कि राष्ट्रीय हित सदैव परिवर्तनशील होते हैं। इसमें ये जो विचार है इसमें यह तत्व निहित है कि बदली हुई परिस्थितियों के अनुसार राष्ट्र अपनी नीतियों का निर्माण करते हैं। मार्गेंथाऊ के यथार्थवादी सिद्धांत का ये जो यथार्थवादी सिद्धांत है उसका चौथा सिद्धांत ये है कि शुद्ध नैतिक नियम राजनीति पर लागू नहीं किए जा सकते हैं। राजनीतिक यथार्थवाद नैतिक नियमों के महत्व को मानता है, परंतु उसका यह दृढ़ विश्वास है कि अमूर्त तथा सर्वभाव सर्वमान्य स्वरूप के रूप में उन्हें राज्य के कार्यों पे लागू नहीं किया जा सकता है। यानी कि मानव के सामाजिक जीवन में जो नैतिक नियम फॉलो किए जाते हैं उन्हें राजनीतिक क्षेत्र में उन नैतिक नियमों को नहीं लागू किया जा सकता है। इसलिए मार्गेंथाऊ का मानना है कि जो विवेक है वो राजनीति का उच्चतम मूल्य है और नैतिक नियमों का पालन विवेक और उसके परिणाम पर करना चाहिए। विवेक राजनीति का उच्चतम मूल्य है और नैतिक नियमों का पालन विवेक और उसके परिणाम पर करना चाहिए। राज्य का सबसे प्रमुख गुण अपने अस्तित्व की रक्षा करना है और कोई भी राष्ट्र कोई भी राष्ट्र जो है इससे समझौता नहीं कर सकता है। यानी कि राष्ट्र की उत्तरजीविता आवश्यक है और कोई भी राष्ट्र अपने सुरक्षा से समझौता नहीं कर सकता है। मार्गेंथाऊ के राजनीतिक यथार्थवाद का जो पांचवा सिद्धांत है वो ये है कि एक राष्ट्र के नैतिक आकांक्षाओं तथा सार्वभौम नैतिक मूल्यों में अंतर होता है। इसे हम इस रूप में समझ सकते हैं कि किसी भी राष्ट्र के जो नैतिक मूल्य होते हैं वो सार्वभौमिक नैतिक मूल्यों से अलग होते हैं। यानी कि जो राजनीतिक यथार्थवाद का सिद्धांत है वो किसी भी राष्ट्र के नैतिक मूल्यों को सार्वभौमिक नैतिक नियमों से अलग मानता है।
वो ये यथार्थवाद ये भी मानता है कि राष्ट्र अपने राष्ट्रीय हितों को प्राप्त करने में संलग्न होते हैं, न कि सार्वभौमिक नैतिक नियमों के अनुपालन में। यानी कि सभी राष्ट्र अपने राष्ट्रीय हितों को प्राप्त करने में जुटे होते हैं, वे सार्वभौमिक नैतिक नियमों के चक्कर में नहीं पड़ते हैं। नैतिक नियम जो सारी दुनिया पे लागू होते हैं वो किसी राष्ट्र पर लागू नहीं किए जा सकते हैं। इसलिए जो मार्गेंथाऊ का जो पांचवा सिद्धांत है वो ये कहता है कि राष्ट्र के जो नैतिक नियम होते हैं वे सार्वभौमिक नैतिक नियमों से पूरी तरह अलग होते हैं। अब आइए देखते हैं मार्गेंथाऊ के यथार्थवाद का छठा सिद्धांत। छठा सिद्धांत ये है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की स्वायत्तता, यानी कि राजनीतिक यथार्थवाद राजनीति के क्षेत्र की स्वायत्तता में विश्वास करता है। मार्गेंथाऊ का मानना है कि राजनीति का क्षेत्र उतना ही स्वायत्त है जितना कि आर्थिक अथवा कानून का क्षेत्र। एक राजनीतिक यथार्थवादी हमेशा शक्ति के रूप में परिभाषित हितों के बारे में सोचता है। इसलिए मार्गेंथाऊ का कहना है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति स्वायत्त होती है, ये उसी तरह स्वायत्त है जैसे कि आर्थिक और कानूनी क्षेत्र। अब आइए देखते हैं दोस्तों मार्गेंथाऊ के छह सिद्धांतों की चर्चा करने के बाद अब आइए देख लेते हैं मार्गेंथाऊ के सिद्धांत का मूल्यांकन। दोस्तों मार्गेंथाऊ के सिद्धांत की अनेक विचारकों द्वारा आलोचनाएं भी की गई हैं। यद्यपि मार्गेंथाऊ का आलो जो सिद्धांत है, यथार्थवादी सिद्धांत, उसका महत्व बहुत अधिक है, लेकिन कुछ कमियों के कारण इसकी अनेक विचारकों ने आलोचना भी की है, जिसमें प्रमुख रूप से रॉबर्ट टकर और स्टैनले हाफमैन आदि विचारक प्रमुख हैं। दोस्तों कोई भी विचार या सिद्धांत आता है तो उसकी आलोचना भी होती है। ऐसा नहीं है कि किसी भी सिद्धांत में सारी अच्छाइयाँ ही अच्छाइयाँ हों, उसमें कुछ कमियाँ भी होती हैं। तो मार्गेंथाऊ के यथार्थवादी सिद्धांत में भी कुछ कमियाँ हैं जिसको हम इस प्रकार से देख सकते हैं। जैसे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कुछ विचारक मानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में मार्गेंथाऊ का यथार्थवादी सिद्धांत इतना प्रभावशाली है कि तब तक कोई अन्य वैज्ञानिक सिद्धांत प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है जब तक इसका प्रभाव कम नहीं होता है। रॉबर्ट टकर तो इसे पूरी तरह यथार्थवादी नहीं मानते हैं और न ही इसके नियमों में ये मानते हैं कि इसके नियमों में आपस में समन्वय भी नहीं है। इसके अलावा एक प्रमुख विचारक जो हाफमैन हैं वो इसे अस्पष्ट सिद्धांत मानते हैं। तो आइए देख लेते हैं जो विचारक हैं उनके द्वारा मार्गेंथाऊ के यथार्थवादी सिद्धांत की प्रमुख आलोचनाएं कौन-कौन सी की गई हैं। पहला जो आलोचना का बिंदु है वो ये कहता है कि मार्गेंथाऊ का सिद्धांत न तो पूरी तरह अनुभव सिद्ध है और न ही तर्कसंगत, क्योंकि मार्गेंथाऊ का यथार्थवादी सिद्धांत काफ़ी हद तक मानव स्वभाव पे आधारित है और इस ये, ये दोहरे परीक्षण के आधार पे इसका परीक्षण किया जाता है, जिससे इस सिद्धांत की जो सत्यता का परीक्षण है वो पूरी तरह नहीं किया जा सकता है। इसलिए मार्गेंथाऊ का सिद्धांत न तो पूरी तरह से अनुभव सिद्ध है और न ही तर्कसंगत। दूसरी आलोचना का बिंदु ये है जो ये मानता है कि मार्गेंथाऊ का सिद्धांत एक पक्षी है और एकांगी है। ये हित संघर्ष को सिद्धांत का मूल मानता है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का मूल हित संघर्ष को मानता है, लेकिन कहीं न कहीं अंतर्राष्ट्रीय सहयोग भी अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का प्रमुख कारक है। तीसरी आलोचना का बिंदु ये है कि इस सिद्धांत की जड़ें मानव स्वभाव में निहित हैं। इस सिद्धांत का जो पहला नियम है वो ये है कि यथार्थवादी सिद्धांत की जड़ें मानव स्वभाव में निहित हैं, जबकि मानव स्वभाव की वैज्ञानिक व्याख्या नहीं की जा सकती है। मानव स्वभाव परिवर्तनशील होता है और उसकी कोई एक निश्चित और वैज्ञानिक व्याख्या नहीं की जा सकती है। मार्गेंथाऊ के यथार्थवादी सिद्धांत की अगली आलोचना इस बिंदु पे की जाती है कि यह सिद्धांत केवल शक्ति के रूप में परिभाषित हित पर बल देता है, जबकि राष्ट्रीय हित को अन्य कारक भी प्रभावित करते हैं, जैसे किसी राष्ट्र की तत्कालीन परिस्थितियाँ, उस राष्ट्र की राजव्यवस्था तथा नीति निर्धारक और उस राष्ट्र की जो विश्वास मूल्य हैं वो भी राष्ट्रीय हित को प्रभावित करते हैं। यानी कि ये सिद्धांत एकांगी विवरण प्रस्तुत करता है कि शक्ति के सभी जो संबंध है वो शक्ति के रूप में परिभाषित होते हैं और कोई अन्य प्रकार का कारक नहीं होता है जो राष्ट्रीय हित को प्रभावित करता हो। इसके अलावा मार्गेंथाऊ के सिद्धांत की आलोचना का प्रमुख बिंदु और है कि यह कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को यह केवल शक्ति के लिए संघर्ष मानता है, लेकिन ऐसा नहीं माना जा सकता है क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति केवल शक्ति के लिए संघर्ष ही नहीं बल्कि शासन के स्वरूप, विचार, विश्वास और ये राज्य की जो मूल अवधारणा या उसका इतिहास और भूगोल है वो भी राज्य को प्रभावित करता है। अगला बिंदु है आलोचना का कि मान जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है वो विवेक और बुद्धिमत्ता की नीतियों से संचालित होती है, मार्गेंथाऊ मानते हैं, लेकिन केवल विवेक और बुद्धिमत्ता ही नीतियों का निर्धारक नहीं माना जाता है। लोगों के मूल्य, विचार, मनोभाव भी किसी भी देश की नीति को प्रभावित अवश्य ही करते हैं। इसके अलावा यह सिद्धांत मूल रूप से यथार्थवादी नहीं है। अनेक विचारक इस सिद्धांत को पूरी तरह यथार्थवादी नहीं मानते हैं, क्योंकि मार्गेंथाऊ ने अनेक स्थानों पर राष्ट्र को ऐसा होना चाहिए या राज्य की नीति ऐसी होनी चाहिए, इस प्रकार का कथन कहा है, इसलिए विचार विचारक इसे यथार्थवादी सिद्धांत नहीं मानते हैं। इसके अलावा एक प्रमुख बिंदु है स्वायत्तता की अवधारणा।
कि जो मार्गेंथाऊ मानते हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है वो अन्य विषयों की तरह स्वायत्त होती है, लेकिन उनकी यह धारणा पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है कि आखिर वो इस संबंध में क्या कहना चाहते हैं। इसके अतिरिक्त मार्गेंथाऊ का जो सिद्धांत है वो शक्ति के अतिरिक्त किसी अन्य पक्ष की व्याख्या नहीं करता है, इसलिए जो आलोचक हैं मानते हैं कि इसे एक सामान्य सिद्धांत नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि किसी सामान्य सिद्धांत का निरूपण उस आधार पर किया जाता है जब वह सभी पक्षों को समाहित करता हो। तो दोस्तों, मार्गेंथाऊ के यथार्थवाद के सिद्धांत की अनेक कमियां भी बताई गई हैं, लेकिन कमियों के बावजूद अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के सिद्धांत निर्माण में मार्गेंथाऊ का यथार्थवादी सिद्धांत बहुत ही महत्वपूर्ण है। यथार्थवाद को स्वरूप और दिशा देने में ये बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है। यथा मार्गेंथाऊ का यथार्थवादी सिद्धांत पूर्ण सिद्धांत तो नहीं है, फिर भी विश्व को आदर्शवाद से निकालकर यथार्थ की ओर ले जाने में इसने ही सर्वप्रथम मार्ग प्रशस्त किया। थॉमसन कहते हैं कि मार्गेंथाऊ विश्व राजनीति के समकालीन लेखकों में सबसे महान हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को एक विषय के रूप में प्रतिस्थापित करने तथा अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के विचार को काफ़ी समय तक प्रभावित करने के लिए मार्गेंथाऊ का विचार या यथार्थवादी सिद्धांत बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो इस वीडियो में हमने देखा मार्गेंथाऊ का यथार्थवादी सिद्धांत क्या है, इसका इसका प्रमुख जो यथार्थवादी सिद्धांत की मान्यताएं या उनके छह विचार हैं, छह सिद्धांत हैं यथार्थवादी सिद्धांत के निर्माण में, उसके बारे में हमने देख लिया। मार्गेंथाऊ के यथार्थवादी सिद्धांत की प्रमुख आलोचनाएं कौन-कौन सी की गई हैं और निष्कर्ष में हमने देख लिया कि मार्गेंथाऊ का जो यथार्थवादी सिद्धांत है वो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को राष्ट्रों के मध्य शक्ति के संघर्ष का मान, शक्ति का संघर्ष मानता है, जिसमें हर राष्ट्र अपने राष्ट्रीय हित प्राप्त करने के लिए प्रयत्नशील रहता है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के लिए युक्ति संगत और यथार्थवादी सिद्धांत यह बनाना चाहता है और इसके लिए शक्ति के रूप में परिभाषित हित की अवधारणा को ये सबसे बड़ा मील का पत्थर मानता है, जो किसी भी राष्ट्र की नीतियों और कार्यों को समझने और उनका विश्लेषण करने के लिए सहायक हो सकता है। तो इस दृष्टि से देखा जाए तो मार्गेंथाऊ का यथार्थवादी सिद्धांत अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के क्षेत्र में बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप को वीडियो कैसा लगा दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल margdarshanforcivilservices को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।